हेलो my dear students, जय हिंद। जैसे कि आप लोग इस वीडियो के स्क्रीन पर देख रहे हैं, यह वीडियो 10th board के फर्स्ट टर्मिनल एग्जाम्स के SOCIAL SCIENCE के क्वेश्चन पर बेस्ड है। इस वीडियो में हमने सिर्फ ये बताने की कोशिश की है कि आप लोग इस पैटर्न को समझें कि CBSE हो या JAC board हो, यहाँ पर 10th board में जो SOCIAL SCIENCE में ऑब्जेक्टिव से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो किस तरीके के होते हैं और किस पैटर्न के होते हैं। ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि आप लोग जब तक क्वेश्चन के पैटर्न को नहीं समझेंगे तब तक आपके पढ़ने के तरीके में बदलाव नहीं आएगा, और आपका पढ़ने का नज़रिया तभी बदलता है जब आप क्वेश्चन के पैटर्न को समझते हैं। उसी हिसाब से आप अपना फिर से रीडिंग डालना शुरू करते हैं या अपना अंडरस्टैंडिंग कैपेसिटी को बढ़ाते हैं। तो हम लोग एक एक करके क्वेश्चंस को देखेंगे कि SOCIAL SCIENCE में किस तरीके के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ पे ध्यान रखें कि हमने सिर्फ, अ, ऑब्जेक्टिव से रिलेटेड ही क्वेश्चन यहाँ इस वीडियो में हमने दिया है। सब्जेक्टिव के लिए हम अलग से वीडियो बनाएंगे, यहाँ पे सिर्फ ऑब्जेक्टिव से सब रिलेटेड क्वेश्चन है। तो आइए एक एक करके हम लोग क्वेश्चन को देखें कि इसमें से कैसा कैसा क्वेश्चन पूछा गया है। जैसा कि पहला क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं कि फ्रांस में प्रथम विद्रोह कब हुआ था। तो ये पहला चैप्टर का क्वेश्चन है SOCIAL SCIENCE में history से रिलेटेड। तो इसका ऑप्शन, चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, जिसमें ऑप्शन नंबर वन जो है जुलाई 1830, यही इसका आंसर है। यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखें कि यहाँ पर जो क्वेश्चन का आंसर है उसे मैंने रेड इंक से हाईलाइट किया हुआ है ताकि आप लोगों को, अ, कोई कन्फ्यूजन ना हो और आसानी से उसको आंसर को आप लोग अपने ध्यान में रख सकें और उसको रिमाइंड कर सकें। हम लोग जल्दी जल्दी से सारे क्वेश्चंस को देख लेते हैं और आप लोग एक बार नहीं, दो बार, तीन बार, जितने बार भी चाहें आप इस क्वेश्चंस को देख सकते हैं ताकि पैटर्न अच्छे से आप लोगों को समझ में आ जाए। और जो भी बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं उसके लिए इंग्लिश मीडियम में भी यहाँ क्वेश्चन दे दिया गया है। जैसा कि इसी क्वेश्चन का इंग्लिश यहाँ पे देख सकते हैं कि when did the first rebellion take place in France, है ना। तो यहाँ पे सारे ऑप्शंस वही हैं जो हिंदी में हैं, तो आप दोनों में से जो चूज करें आप देख सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि निम्न में से किसका विश्वास था कि ईश्वर की मर्जी के अनुसार राष्ट्र ही मनुष्यों की प्राकृतिक इकाई थी। तो इसका आंसर जो है वो तीसरा नंबर का है, जोसेपे मैत्सिनी, है ना। तो इस तरीके से इसका भी इंग्लिश क्वेश्चन है कि who among the following believed that the nation was the natural unit of human beings according to the will of God. तो इसका भी आंसर वही होगा तीस, तीन नंबर का, है ना। अब हम लोग अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी घटना पूरे यूरोप के शिक्षित अभिजात वर्ग में राष्ट्रीय भावनाओं का संचार किया। तो यहाँ पर देखें इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो चार है, इटली और जर्मनी का एकीकरण। यहाँ पे एक चीज़ आप लोग ध्यान रखें कि आंसर भले ही हमने रेड इंक से हाईलाइट किए हुए, लेकिन आप सारे ऑप्शंस को एक बार ज़रूर देखें।
क्योंकि सारे ऑप्शंस को देखने पर आपको ऑप्शंस देने का पैटर्न भी पता चलेगा कि ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स में कैसे ऑप्शंस दिए जाते हैं, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1848 में यूरोपीय देशों के किसान मजदूर किन कारणों से विद्रोह कर रहे थे? तो 1848 में यूरोपीय देश के किसान मजदूर जो है वो गरीबी, बेरोजगारी, भूखमरी, तमाम सारी समस्याओं के कारण जो है वो सत्ता के खिलाफ विद्रोह कर रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसने अपने उद्देश्यों के प्रसार के लिए यंग इटली नामक एक गुप्त संगठन बनाया था? तो इसका आंसर है जोसेपे मैत्सिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम विश्व युद्ध में रक्षा व्यय में भारी इजाफा होने के कारण खर्चे की भरपाई के लिए निम्न में से क्या किया गया? तो जब प्रथम विश्व युद्ध में रक्षा व्यय में भारी इजाफा हो गया तो खर्चे की भरपाई के लिए तमाम सरकारों ने जो है युद्ध के नाम पे कर्जे लिए, करों में वृद्धि की गई और सीमा शुल्क बढ़ा दिए। इस तरीके से रक्षा व्यय को थोड़ा सा उसकी भरपाई करने की कोशिश की गई और लेकिन अंततः इसका खामियाजा आम जनता को भुगतना पड़ा और आम जनता जो है वो फाइनली इससे काफ़ी जो है एक तरीके से उन लोगों को क्षति हुआ, नुकसान हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, अहिंसा का धर्म सभी भारतीयों को एकता के सूत्र में बांध सकता है, यह किनका विश्वास था? तो हम लोग जानते हैं सत्य और अहिंसा जो है महात्मा गांधी का परम अस्त्र था और इसलिए इसका आंसर क्या है, महात्मा गांधी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जालियांवाला बाग मैदान में अमृतसर के गांव वाले लोग किस मेले में शिरकत करने के लिए जमा हुए थे? तो जालियांवाला बाग हत्याकांड जो पूरे भारत, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में एक ऐतिहासिक घटना है, उसमें से जो अमृतसर के गांव वाले जो है जालियांवाला बाग मैदान में जो इकट्ठे हुए थे वो बैसाखी मेला को देखने के लिए या उसमें शिरकत करने के लिए एकत्रित हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी द्वारा वायसराय इरविन को लिखे खत में सबसे महत्वपूर्ण मांग किस वस्तु पर लगाए गए कर को खत्म करने के बारे में था? तो इसका आंसर है नमक कर, है ना। नमक, क्योंकि नमक जो है आम जनता का एक जरूरत, रोज़मर्रा के ज़रूरत का चीज़ है और इसके बिना इंसान नहीं रह सकता। और जब नमक पे अंग्रेजी सरकार ने ज़्यादा टैक्स लगा दिया तो महात्मा गांधी इसके खिलाफ जो है वो धरना प्रदर्शन करने लगे, आंदोलन करने लगे और फाइनली उन्होंने जो है वायसराय इरविन को खत लिख करके इस पर से टैक्स हटाने के लिए कहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंद स्वराज नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक जो है वो महात्मा गांधी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जर्मनी के एकीकरण का श्रेय किसे दिया जाता है? तो जर्मनी के एकीकरण का श्रेय ऑटो वॉन बिस्मार्क को दिया जाता है। बारहवां क्वेश्चन है, चौरी चौरा कांड किस वर्ष हुआ था? तो इसका आंसर फोर नंबर का है उन्नीस सौ बाईस ईस्वी, पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को जो है इस चौरी चौरा हत्याकांड हुआ था, है ना। डेट अगर पूछे तो डेट ध्यान रखिएगा, पाँच फरवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पवन द्वारा मैदान अथवा ढालू क्षेत्र से मृदा को उड़ा ले जाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो ये अब यहाँ से geography का क्वेश्चन शुरू होता है कि पवन द्वारा मैदान अथवा ढालू क्षेत्र से मृदा को उड़ा ले, उड़ा ले जाने की प्रक्रिया को मृदा अपरदन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्पत्ति के आधार पर संसाधनों को दो भागों में विभाजित किया जाता है, उनके नाम क्या हैं? उत्पत्ति ध्यान रखें, उत्पत्ति के आधार पर यहाँ पूछा गया है, तो उत्पत्ति के आधार पर जैव और अजैव जो है संसाधन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस मृदा को रेगुड़ मृदा मृदा अर्थात रेगुड़ मिट्टी भी कहा जाता है? तो काली मिट्टी को रेगुड़ मृदा या मिट्टी भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि जून उन्नीस सौ बानवे में ब्राजील के किस शहर में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन किया गया था? तो उन्नीस सौ बानवे में ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में अंतर्राष्ट्रीय प्रथम अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से भारत के किस राज्यों में खनिजों और कोयले के प्रचुर भंडार हैं? तो हम लोग जानते हैं कि झारखंड जो है हमारा वो खनिज संसाधनों से भरा हुआ देश है, सॉरी प्रदेश है। इसके अलावा मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ ये दोनों जो है वो भी खनिज संसाधनों में और कोयले से ये प्रचुर मात्रा इन तीनों राज्यों में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में भूमि का कितना प्रतिशत भूभाग भू क्षेत्र मैदान के रूप में है? तो ये इसका आंसर है तैंतालीस परसेंट, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देश के क्षेत्रफल का लगभग सत्ताईस प्रतिशत हिस्सा खनिजों, जीवाश्म ईंधन और वनों के अपार संचय के रूप में किस क्षेत्र को जाना जाता है? तो ये पठारी क्षेत्र को जो को जो है वो ईंधनों के या जीवाश्म ईंधनों के अपार संचय के क्षेत्र के रूप में जाना जाता है। अगले क्वेश्चन की और हम लोग रुख करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? तो पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण है अधिक सिंचाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस प्रांत में सीढ़ीदार सोपानी खेती की जाती है? तो उत्तराखंड में जो है वो सीढ़ीदार सोपानी खेती की जाती है। यहाँ पे ध्यान रखें कि कोई भी पहाड़ी राज्य है या क्षेत्र है वहाँ पे ज़्यादातर सीढ़ीदार खेती ही होती है और उत्तरा उत्तरांचल अर्थात उत्तराखंड जो है वो एक पहाड़ी इलाका है, इसलिए वहाँ पर इस प्रकार की खेती की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वन्य जीव अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ? तो भारतीय वन्य जीव अधिनियम जो है वह उन्नीस सौ बहत्तर में लागू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी परियोजना सतलज ब्यास बेसिन में जल विद्युत उत्पादन और सिंचाई दोनों के काम आती है?
तो इसका आंसर है भाखड़ा नांगल परियोजना। यह परियोजना से जो है वो जल विद्युत उत्पादन और सिंचाई दोनों का काम लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <coughs> दुनिया भर में जल की कमी किन कारणों से बढ़ रही है? तो दुनिया भर में जल की कमी को अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे जितने ऑप्शंस दिए हैं उन सभी कारणों से जल की कमी जो है हो रही है, जिसमें से सूखा, जल की व्यर्थ बर्बादी या सिंचाई की बढ़ती मांग है। ये सभी कारण जो हैं, कारण से दुनिया भर में जल की कमी हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेल्जियम में 1950 और 1960 के दशक में किन भाषा के बोलने वाले समूह के बीच तनाव बढ़ने लगा था? तो इसका आंसर है फ्रेंच और डच भाषा समूह के बीच जो है तनाव बढ़ने लगा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रीलंका में अधिकतर सिंहली भाषा लोग किस धर्म के मानने वाले हैं? तो श्रीलंका में अधिकतर सिंहली भाषा के लोग जो हैं वो बौद्ध धर्म के मानने वाले लोग हैं। अगला क्वेश्चन है कि लोकतंत्र के एक बुनियादी सिद्धांत के रूप में राजनीतिक शक्ति का स्रोत किसे माना जाता है? तो लोकतंत्र, हम जानते हैं कि लोकतंत्र में सबसे ज़्यादा जो पावर दिया गया है वो जनता को दिया गया है और जनता ही अपने शासकों का चुनाव करती है, वो जिसे चाहती है वो चुन करके उसे अपना प्रतिनिधि के रूप में शासक बना सकती है। नेक्स्ट सवाल है कि सत्ता में भागीदारी की आवश्यकता कहाँ पड़ती है? तो सत्ता में भागीदारी की आवश्यकता जो है वो तमाम क्षेत्रों में पड़ती है। जितने यहाँ ऑप्शन दिए उन सभी में सत्ता की भागीदारी की आवश्यकता पड़ती है। आप देख सकते हैं पहला ऑप्शन है क्षेत्र, भाषा और जाति के आधार पर बटे समाज में, क्षेत्रीय विभाजन वाले बड़े राज्यों में, और तीसरा है प्रत्येक लोकतांत्रिक राज्य में। इन सभी प्रकार की व्यवस्था में जो है वो सत्ता में भागीदारी की आवश्यकता पड़ती है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस प्रकार का टकराव आगे बढ़कर अक्सर अहिंसा और राजनीतिक अस्थिरता का रूप ले लेता है? तो यहाँ पर देखें कि सामाजिक जो टकराव है अक्सर जो है वो हिंसा और राजनीतिक अस्थिरता का रूप ले लेता है। अगला सवाल है, संविधान और विभिन्न स्तर की सरकारों के अधिकारों की व्याख्या करने का अधिकार किसे है? तो संविधान और विभिन्न स्तर की सरकारों के अधिकारों की व्याख्या करने का अधिकार जो है वो न्यायालय को है और न्यायालय भी संविधान के अनुसार ही सभी लोगों के अधिकारों की व्याख्या करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुलिस, व्यापार, वाणिज्य, कृषि और सिंचाई जैसे महत्वपूर्ण विषय किस सूची के अंतर्गत रखे गए हैं? तो ये पुलिस, व्यापार, वाणिज्य, कृषि और सिंचाई जो है राज्य सूची के अंतर्गत रखे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेश वाले इलाकों का शासन चलाने का विशेष अधिकार किस सरकार को प्राप्त है?
तो केंद्र शासित प्रदेश जैसा कि नाम से ही स्पष्ट होता है, केंद्र शासित प्रदेश, अर्थात कि केंद्र सरकार ही केंद्र शासित प्रदेशों पर जो है वो शासन चलाती है। नेक्स्ट सवाल है कि जब केंद्र और राज्य सरकार से शक्तियाँ लेकर स्थानीय सरकार को दे दी जाती है तो इसे क्या कहा जाता है? तो इस जो जब जब भी केंद्र और राज्य सरकार से शक्तियाँ लेकर स्थानीय सरकारों को दे दी जाती है तो इसे सत्ता का विकेंद्रीकरण कहा जाता है। और भारत में सत्ता का विकेंद्रीकरण पंचायती राज व्यवस्था के रूप में स्थापित किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि आर्थिक विकास के अंतर्गत निम्नलिखित सम्मिलित लक्ष्य क्या है? तो आर्थिक विकास के अंतर्गत जो सम्मिलित लक्ष्य हैं वो ये सभी हैं। इसमें से नियमित रोजगार है, स्वतंत्रता है, बेहतर मजदूरी है, ये सब के सब आर्थिक विकास के अंतर्गत शामिल किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में गरीबी का प्रतिशत सबसे अधिक है? तो भारत में इसमें जितना ऑप्शन दिया गया है उसमें से सबसे ज़्यादा गरीबी का प्रतिशत छत्तीसगढ़ में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में प्रच्छन्न बेरोजगारी सामान्यतः किस क्षेत्र में पाई जाती है? प्रच्छन्न बेरोजगारी मतलब छिपी हुई बेरोजगारी, तो छिपी हुई बेरोजगारी सबसे ज़्यादा जो है कृषि क्षेत्र में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस वर्ग के देशों में आता है? तो भारत जो है निम्न आय वर्ग के देशों में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन अर्थव्यवस्था की विशालता को प्रदर्शित करता है? तो सकल घरेलू उत्पाद जो है वो अर्थव्यवस्था की विशालता को प्रदर्शित करता है। अगला सवाल है, परिवहन, भंडारण, संचार, बैंक सेवाएँ और व्यापार किस क्षेत्र की गतिविधियों के प्रमुख उदाहरण हैं? तो ये सब के सब जो है वो तृतीय क्षेत्र के प्रमुख उदाहरण हैं। नेक्स्ट सवाल है कि कृषि क्षेत्र के श्रमिकों में किस प्रकार की बेरोजगारी पाई जाती है? तो कृषि क्षेत्र के श्रमिकों में चक्रीय बेरोजगारी पाई जाती है। तो इस तरीके से ये कुल 40 क्वेश्चन इसमें से दिए गए हैं जो SOCIAL SCIENCE से हैं। SOCIAL SCIENCE इस एक मतलब कहने का मतलब ये ये है कि इसमें history के भी क्वेश्चन हैं, geography के भी क्वेश्चन हैं, civics के भी क्वेश्चन हैं और economics के भी क्वेश्चन हैं। और लगभग 10-10 क्वेश्चंस का एक तरीके से ये मॉडल सेट इसको समझ लीजिए। यहाँ पे सारे 10-10 क्वेश्चन का एक मॉडल सेट दिया गया है जो आपको ये समझने में मदद करेगा कि SOCIAL SCIENCE में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो हम सब्जेक्टिव क्वेश्चंस पर आधारित बनाएंगे। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।